और आपको धन्यवाद देते वे आपकी अराद न हम अपकी पुजा करते हैं और कितने ही लोग इस दिन को न देखते वे अपनी यात्र को ने समाप्त कर दिया कोई हैसे है इस दिन को देख रहे हैं लेकिन में शांती नहीं है लेकिन आपने हमें वो स्वास्त दिया है आपने में शांती दिया पूज़ी नहीं करके शसम्दी को दैन्यवाद करते है और जो भी जन आये हैं उसके लिए आपको धन्यवाद करते हैं और अब तक गीतों में आपने सहाय तक इसलिए आपको धन्यवाद करते हैं और आपके अरादना करने हैं आप हमें लेकर आपके वचन को लाएं इसलिए आपकी अरादना करते हैं करते हैं और आत्मा से भरे ऐसी हम प्रात्ना करते हैं और भचन सहीता आप उसमें लिखे गए वचन के नुसराफ हमारी सहीता करें और आत्मा का परिपूनता आप हमें दे ऐसी हम प्रात्ना करते हैं और जो कोई मार्क में हैं आप उन्हें जल्दी लाए ऐसी प्रात्ना करते हैं आपके वचन पर आधारित होते हैं सारे दिन की सेवगा के लिए आपके सहायत की आप मांगते हुए प्रभु येश मसी के नाम में ये छोटी सी प्रात नाम करते हैं सुनिय और ग्रहन करें पिता आमें प्रभु नुमनमों आरा दिन चलान करके हैं वह चुनाम और परमेश्वर की अरादना करने के लिए हम यहां पर आए हैं और रात के समय भी हमने और प्रभु नुमनमों आरा दिन चलान करने के लिए और किसको आधर रखते हैं अरा दिन किया ना प्रानमा यहा को द्धन्यक है और यदि हमारे प्रान चले जाएं तो तदाचित हम उसकी अराधना हम नहीं कर सकते और जिवित रहकर परमेशन की राधने करने का जो भाग है ये बड़ा मान जो परमेशन हमें दिया है इसलिए फिर एक भाग को हम पड़ते आये हैं और जो प्रभू येश्य मसी में है वो नए रिते से बना है इसे हमने देखा है और प्रभू येश्य मसी को पाए हुए हम लोग है और जो प्रभू येश्य मसी में नहीं रिते से हम बने है और एक समय हमारा पुराना जीवन था और पुरानी आदते थी और पुरानी हमरी चाल चलन थी और पुरानी हमरी बाते थी लेकिन परमेशने नया हमें बना दिया है और सब कुछ नहीं हमारे बना दिया इसलिए परनुष के वचन में ये देख सकते हैं और कई विश्यों में यहाँ पर लिखा गया है और 14 वचन में क्या लिखा गया है क्योंकि मसी का प्रेम हमें विवश्च कर देता है और अंदर को रुका ये मृत्य पुद्धिन वाड़ेगा मना चूसतू नाम क्योंकि सब के लिए उसने मृत्य को सहा ये हम देखते हैं परमेशने के प्रेम को यहाँ देख सकते हैं प्रेम के कारण ही हमारा उठार हुआ है गलती पत्रिका और गलती को लिखी कई पत्रिका रंडवाद्यायम उसका दूसरा थ्याय रवय वच्छे नम लो और उसके भीश में मनुकर पर सकते हैं हम सब मिलकर पढ़ेंगे मैं मसेगे सा यो शुश कर चड़ाया गया हूँ अब मैं जीवित ना रहा पर मैं जीवित है और परमेशर के प्रेम को हम देख रहे हैं और पॉलस भी यहां क्या कहता है और कहता है कि अब मैं जीवित नहीं कहता है और वो मतलब है इसकी अपनी जीवन के विशे में कह रहा है और उसका जो बचा हुआ जीवन है और यहां पर ऐसा लिखा है जिसने मुझसे प्रेम किया और यहां देख रहे है और शाश्वत सदाकाल का प्रेम है और यहां की पुष्टक में लिखा है और इसके 31 वर्स और 31 वर्स त्री और उसका तीसरा वचन एक तीस और उसका तीसरा वचन और यहां को यदि हम पढ़ें तो चादू कुंदां हम पढ़ते हैं शाला ने मुझसे दूश्य दर्शन देकर यहां आप प्रत्यक्ष्यमाइब इसके पेम करता प्रेम करना इससने क्या किया। आपने लहु को उषने दान कर दिया, थाना पुना पराना परोवर परान कर दिया अर्फ समाधी में मना चला गाल और रिस फिर वो जी उठा है यूपनी प्रेम चबद देरग दू इधे दी पर में का प्रेम है शॉत अनन कर दो शॉत पर मंत यह गेता है दोजार तेस में कितने ही हमसे प्रेम करने वाले आप छोड़ी हमें उन्होंने छोड़ दिया है अपने बच्चों से प्रेम को वो खोव बैटे हैं और कितने ही मुलेवान वस्तु यदि उनको दे तो भी उन्होंने हमसे द्वेशी किया है लेकिन परमेश का प्रेम कैसा है और ये सदाकाल का प्रेम है इसलिए आप और में नए रिति से हमें बनाए गए है और सारी पुरानी चीदी जा चुकी है आप सब कुछ नया कर दिया है और नया वर्श प्रभुने हमें का दिया है और नय वचन को प्रभुने हमें दिया है और मनुष्य के प्रेम को यहां देख सकते हैं और इस प्रेम के विशेय में थोड़ा सा वाफित अपने आपको स्मरंद करेंगे और दूसरा सामिल मदेट अध्याय मूँ पहला अध्याय मूँ इकड़ रंड़ इरवे आरो इचेन हमला मनुचुडवत्शू और शब्विस अचन में हम देख सकते हैं और सबसे पड़ेंगा मिलकर हम पड़ेंगे अंधर शब्दम मिलकर पड़ेंगे ना सखोदु अध्याय मेरे जोनाताना नियुञा काते मन आध्याध ही नीवी निमित अधा वन्धा इन कुन न किन प्रेम बघुश्यों के प्रेम से भी बड़ता था वbür द amenda क्या देख रहे हैं और डाविद और inner-nlut के प्रेम थे ऊंदौ्ड की टीन में गरत आ खीशर मों प्रेम हुषा में कि अब्सित शंच्य तया तो आन्ट की बाट आविगहाशत की बिच मैं केशा हैक्षा है एक आउ प्रेम दाना देख रहे हैं प्रेम दावित से किया है और जब योनातान जब मृत्यू पाया दावित जब इस विश्य की बारे में जाना तानों दुक्ख़ पड़तु नाड़ अब वो दुखित हो रहा है बाद पर तुनाड़ आप वो बादा पीडा में है येडुस्तु नाड़ और रो रहा है ताब अधि मानों नियका प्रेम अधि वेड़ पापन दुस्तु नाम और मनुष्य का जो प्रेम है वो जुहां पे छुड़ा जो छूड़ गया वो देख रहे हैं चानामादी कुटुमबाल लोग वेक्ति चनि पेन अड़को और कई परिवार में यदि कोई वेक्ति मिल्ति पा लेकिन उसके प्रेम को वहाँ पे वो दर्शाते हैं और कितना ही अपने पिता से प्रेम करते हैं और कितने ही अपने पती से प्रेम कर रही है और मनुष्य का जो प्रेम है उस दुखित समे में देख सकते हैं और वो दुख के समय में उस प्रेम को वहाँ पर दिखा रहे हैं और ये जो प्रेम है संसारिक रूप से ये संबंदित है वो वेक्ति देख नहीं सकता इसी रिति से जोनात नुगोड़ मराणमी चें तर्वात दावित क्या कहरा है यहाँ पे आंसु भारा है ना कुनना नी प्रेम बहु गुंतले ने देन्ट नाड़ तेरा जो प्रेम वो इतना ही ये कहता है श्रीएयों के प्रेम से भी तेरा प्रेम बढ़कर था और इनके जो मित्रता के कारण योनातान। दाविद उसके मिलने के कारण योनातान ने तुम रुत्य पाया है और याधी योनातान दाविद याधी ना मिले होते प्राण बचाने के लिए युनातान का परमिशन इस्तमाल किया है और रात की समय भी वचन में हमने देखा और पहला समय उसका 19 में और पहले समय उसके 19 में क्या लिखा गया है और फिर उस बात को पढ़ेंगे मदेटी वच्चे नम रंडव उसके 1 अधर चवथां पहले दो वच्चे नम पढ़ेंगे अंतल शावल नेया प्राणल कि शावल नेय mendना और प्राणतानी समय भी वचन में हमने बुनाग्य वोड़ा वालेंगे और इन दोनों के बीच के प्रेम देख रहे हैं और सोस्मु कह रहा है और क्या ठीटा है टु एक रीuter भी तुछ टहिंस थी किया ले याद करें तो ना ताना को दौना शystem करें और यहां पर सो विश्पख्ष में क्या कह रहा है प्राण की खोज में रहता है योनातानु दावीदू योनातानु दावीदू प्राण के बाद प्राण को निकालना चाहता है? आपनी इस फीडा की विष़े में उससे कह रहा है और दाविद की बीच में समित्टता की कारण अपनी पिता की विषे में के पहता रहा है और दोनों परिस्ति इस प्रकार है और योनातान का विचार क्या है कि दावुद को उसकी पिता सौल से बचाना और ये हम स्मरंद कर सकते हैं कि दावुद जो है योनातान के द्वारा उसके प्राण बचे हैं और ये मरत्र योनातान के साथ युद्ध में चला गया युद्ध में दोनों मृत्ति पालिये अंटे ये मरनावारत विनिंतर वा था और ये मृत्ति के समाचार सुनने के बाद दावी दिकर ये मंट्र ने अड़ू दावुद क्या कह रहा है श्रीली चूप प्रेम अगट अधिक में प्रेम नो आइनले चूप या हूँ और तुने इस त्रियों से अधीक तेरा प्रेम तुने मुझ पे दर्शाया है और मनिश का प्रेम कहने से क्या है और दावुद के लिए तो योनातान ने उसके प्रान नहीं दिये दावी दू का पाड़ तू अच्छे अड़ंत परिके और लेकिन के वल दावुद को बचाते आया शरी युद्धानी के लिए योनातानी चनि पोई आड़ू और युद ना सहुद्र ना प्रमेड़ू अटिये और मेरे हे मेरे मित लिए मेरे भाई कहने से वक्का तलि घर मुदू नोंड़ू चिन तुन डिवार पलकुत नहीं नहीं देख्ष्म में आप दुखित होता हूं नायंद नी कुणना प्रेम बहु विंतान नहीं और तेरा प्रेम म तुन्हें पुपाया है योनातन प्रेम देखा उपको पदी तुने जो प्रेम देखा है वह वह कितना ही बड़ा है लेकिन तुने तेरे पिता के हाथ से तुने उझे बचा लिया ना और युद्ध में तु जाए तो मैं बहुत ही शोकित हूँ और मेरे पक्ष में तुने तेरे प्रान खो दिये हैं और आज लेकिन इस भूमें मैं जीवित हूँ और इस दोनों की परिसीति को हम दिया ध्यान दे रहे हैं और युद्ध मृत्यु पाने के बाद युद्ध युद्ध नो दाविद वेरे पयारो युद्ध अब अलग हो चुके हैं अब उनके बीच में दूरी आ गई है और यह संसारिक रूप से देख सकते हैं और इसलिए जो हर वेक्ती संसार में मृत्यु पाता है तो उससे वो अलग हो जाता है लेकिन प्रभू येशु मसे भी मृत्यु पाई है और लेकिन वो जीवित हो चुका है वो कहता है कि देखो मैं तो मृत्यु पाया हूं लेकिन युग-युग से मैं सजीव हूं और युग के सदाकाल तक मैं तेरे साथ रहूँगा कहता है यहां पर परमेशर किने अपने प्रेम का कैसे वर्नन किया है कैसे दर्शा है यह देख रहे हैं और दाविद अन्याद के बीच का जो प्रेम है वो यहां पर अलग कर दिया गया है लेकिन प्रभु येश्मसी का जो प्रेम है वो हमें अनंतकाल के राज में वो लेके जाता है निरंतर उसके साथ जीवन हमारा होगा अंधिकने माने के वाद्दान हम लो कोड़ा वाद के हम रहे बढ़ें दी इसलिए अभी वच्छ इस साल के कलीशे के अभी वच्छ नम लो और हिप्री पर्दिका उसके अंगन का वानी संपूर्ण का रक्षिंच शेक्तिमां तुड़े उन आड़ो और साथ और पत्रिस में लिखा है और क्या लिखा गया है इसलिए जो उसके द्वारा पर्मिशा के पास आता है वो उनके पूरे उदार कर सकता है क्योंकि वो उनके लिए विंद्धी करने के सर्वादार जीवित है इसलिए जो उसके द्वारा पर्मिशा के पास आते हैं वो उनका पूरा पूरा उधार कर सकता है क्योंकि वो उनके लिए विंद्धी करने को सर्वादार जीवित है यावरी है ना ये कौन है 21 वच्चनम 26 और 26 वच्चनम लिखा है हम सब मिलकर पड़ेंगे पावित्रोडनू निर्दोशि निष्कलंकड निर्मल पापियों से अलक करने रहने वादू सब्सक्राइब और स्वर्ग से भी उचा किया गया इसा ही महायाजक हमारे योग है और ऐसे महायाजक को परमिर्श ने हमें दिया है और उसने मृतिव पाया है लेकिन हमारे युगी को हमारे लिए क्या कर रहा है महारे बात रख रहा है अधिमे दुद युद ने हमें दो उसने मृतिव पंदा लेकिन वह जीवित है योणातन मृतिव पंद संसारी गृूप से मिट्टी में वह मिल गया अधि शाष्वत प्रेम नहीं है अच्छोप तो लेकिन परमेश्वर का शाश्वत प्रेम और वह सदा का उसका प्रेम करेंड़ उसका हमारे लिए अपने पुत्र को उसने संसार में भेज़ दिया यह जैशाड पंपिंची और उसने भेज कर हमारे लिए क्या किया और पहला यहन उसका पत्रिका नालग अध्यायमू और उसका चार आट और नौवचन सब मिलकर हम पड़ेंगे देवोडो प्रेमा स्वरुपी, प्रेम अलेनी वाट देव नेरेगड़ू, तो प्रेम प्रमेश्वर हम से रखता है, तो इससे प्रकटू आगी प्रमेश्वर के अपने प्रमेश्वर को जगत में भेड़ेगा, तो कि अपने प्रह ने अपने आपको दिन कर दिय, परसुद बार्चाडू और पुट्र किया रोमी उसका हाट वर्स वन और रोमी आठ और उसके एक में और उसका एक गट्टी के चाद बंडे बरू और कोई बड़े उचे आवाद से तेल्गु में पढ़िये का बट्टी इपड़ क्रीष्ट ये सुननद वर्स चाद ये सिक्षा आपी दिले दू और यहां पर लिखा है अब जो मसी येशु में है उसमें दंड की आ गिया नहीं और जो पुराना है वो जा चुका है समस्तमों और सब कुछ जो है और नया कर दिया गया है अंधिकर नीविने नू इसले आप और मैं जो है यावरम है कौन है बताइए लोतना सुरुष्टी और नए सुरुष्टी है और हमारे पक्ष में आयना उसने रक्तंगार चाड़ो उसने लहू बहाया और उस लहू के द्वारा और हमारे पापों का श्रमापन हुआ नूता पर चाड़ो हम नए बन गए तरह प्रेम को दिर्शाया अंचाने पर त्री ले चाड़ो और मित्यू पाकर फिर जीवित उठा जीवित उठकर उसने वापिस क्या किया अब हमारी बाते हो हमारे पक्ष में वह कह रहा है और उसके प्रेम को दिखा रहा है और ऐसा महायाजक और वह हमारे योग्य है यह देख रहे हैं करेंगे प्रभु ननु नु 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 तुने जो कारे किये हैं इसलिए मैं तरको धन्यवाद कहता हूं ना प्रान मां यहावान। यहावान। तु धन्यक है। आएने चेश्य न उपकारनों देरी निमर्वकुमू और उसके किये गे उपकारनों को तु न भूलना। न रिदेवले रिमूलो चानि पोल सीन वाननी और मैं दो हजार थेवेस में मैं मृत्यु पाने वाला था। ना जीवी तो भाएनकर में थी। जीवन जो कितना भ्रयंकर जीवन था। ने। ने। रहनां का पात्र था। वयत्वी प्रीकुमारन येशु प्रववार ने बठी। लेकिन तेरे प्रीवेशु प्रभु ये करेंगे और उसके प्रेम की कारण अपने पुत्र को भेज दिया यह हमने देखा है सुबह के समय को याद करते हुए फिससे प्रेम करते हैं क्या वह आपके साथ विश्वास योगया है इस बात को आप समय करें लेकिन परमेश्ट का प्रेम कैसा है वो हमें और नजदीक लेकर आता है इस प्रेम के लिए परमेश्वर की हम अरादना करेंगे वो हमारे ले पिता है वो हमारे ले माता किनाई है वो हमारे ले भाई जैसा है वो हमको प्रेम करने वाला है वो कितने ही विशे उसकी विशे में उसकी बार में हम देख सकते हैं और ये सब मेरे ले योग्य है और ऐसा महायाज़त मेरे पक्ष में मेरे विशे में वो कहता है प्रमेश्वेर इस भाग को इस बचन को आशिशित करे